Good morning students. Today we continue read chapter number 5. So take out your computer book and open page number 52. Chapter number 5, chapter name is Fun with Paint. Our today first topic is cropping an image. आज हम सीखेंगे कि एक पिक्चर को क्रॉप कैसे करते हैं। तो क्रॉप करने का मीनिंग क्या होता है? Crop command allows you to clear everything outside the selected area. यानी कि क्रॉप कमांड क्या करती है, जो भी एरिया, जो भी ऑब्जेक्ट आपने सिलेक्ट किया है उसके आउटसाइड का, यानी कि उस ऑब्जेक्ट के बाहर का जितना एरिया होगा वो क्रॉप कमांड रिमूव कर देती है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखो पिक्चर वन में दिखाया गया है, एक पूरी पिक्चर है स्माइली की और यहाँ पे इन्होंने हाफ स्माइली को सिलेक्ट किया है और हाफ स्माइली को सिलेक्ट करने के बाद क्रॉप पे क्लिक कर दिया। जैसे ही क्रॉप पे क्लिक किया तो क्या हुआ, हमारा जो सिलेक्टेड एरिया था, हाफ स्माइली जो सिलेक्ट था वो हमारे पास रहेगा, उसके आउटसाइड का, उसके बाहर का जितना भी एरिया था वो सारा रिमूव हो गया। अब करना कैसे है, इट इज़ वेरी सिंपल. सबसे पहले होम टैब पे जाना है और होम टैब में आपके पास यहाँ पे जैसे पिक्चर में गोल्डन से कलर में सिलेक्ट किया हुआ है, ये सिलेक्ट लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक कर देना है और इससे आपने एरिया को सिलेक्ट करना है, अपने ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद आपने क्रॉप पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्रॉप पे क्लिक करेंगे तो आपका जो सिलेक्टेड एरिया होगा वही आपकी स्क्रीन पर रहेगा और उसके आउटसाइड का, उसके बाहर का सारा एरिया रिमूव हो जाएगा। इसे हम एक और एग्जांपल से समझते हैं। जैसे आपकी, आपके फ्रेंड्स के साथ ग्रुप फोटो है और ग्रुप फोटो बहुत सुंदर आई है और आप चाहते हैं कि इस फोटो में से सिर्फ मेरी फोटो आ जाए और बाकी जो साथ में फ्रेंड्स खड़े हैं उनकी फोटो रिमूव हो जाए, तो आप क्या करेंगे, ए, अपनी उस पिक्चर को पेंट में ओपन कर लेंगे। उसके बाद सिलेक्ट करना है आपने सिर्फ अपनी पिक्चर को और उसके बाद क्रॉप पे क्लिक कर देना है। तो सिर्फ जो आपकी पिक्चर है वो आपके पास आ जाएगी क्रॉप होकर के, और बाकी का उस सिलेक्शन के बाहर आउटसाइड में जितना भी एरिया था वो सारा एरिया रिमूव हो जाएगा।
सेकेंड टॉपिक है हमारे पास copy and paste. Copy and paste को नॉर्मल लैंग्वेज में हम इस तरह से समझते हैं कि आपने क्या करना होता है, एक डुप्लीकेट कॉपी बनानी है। जैसे आपके पास एक स्माइली है, सेम आपको एक और स्माइली चाहिए है तो आप उसे कॉपी पेस्ट करके डुप्लीकेट कॉपी बना सकते हैं। करना कैसे है, प्रोसेस बिल्कुल सिंपल है। पहले आपने स्माइली को अपने पेंट में ओपन करना है, उसके बाद स्माइली को सिलेक्ट कर लेना है और सिलेक्ट करने के बाद आपने कॉपी करना है और कॉपी करने के बाद आपने पेस्ट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप पेस्ट पर क्लिक करेंगे आपके पास एक स्माइली और आ जाएगा। अगर आपको एक चाहिए तो आप एक बार पेस्ट करेंगे, अगर टू की रिक्वायरमेंट्स है तो आप टू टाइम पेस्ट कर सकते हैं। जितनी टाइम्स आपको सेम पिक्चर की रिक्वायरमेंट है उतने टाइम्स आप उसको कॉपी करके पेस्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, अभी हमने ग्रुप फोटो का एग्जांपल लिया था, आपने ग्रुप फोटो में से अपनी पिक्चर तो अलग कर ली, अब आप चाहते हैं कि आपकी पिक्चर का डुप्लीकेट बन जाए, तो आप अपनी खुद की पिक्चर के भी दो तीन चार जितने डुप्लीकेट बनाना चाहते हैं वो बना सकते हैं। कैसे बनेंगे, आपने पहले सिलेक्ट कर लेना है अपनी पिक्चर को, उसके बाद सिंपली कॉपी करना है और पेस्ट करना है। जितने टाइम्स आप पेस्ट करते जाएंगे उतने टाइम्स आपकी अपनी पिक्चर पेंट की स्क्रीन पर आ जाएगी। और इसका साइज आप बड़ा छोटा कर सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, और इस तरह से आप अपना एक अच्छा सा पिक्चर्स का कोलाज बना सकते हैं। इसके बाद आता है कट पेस्ट। अभी हमने पढ़ा था कॉपी पेस्ट, कॉपी पेस्ट के बाद नेक्स्ट है कट पेस्ट। तो कट पेस्ट में क्या होता है कि आपका एक ऑब्जेक्ट है, उस ऑब्जेक्ट का स्पेसिफिक पोर्शन अगर आपको काटना है, आपको स्माइली में से वन फोर्थ पोर्शन कट करना है, तो आप क्या करेंगे, स्माइली का वन फोर्थ पोर्शन सिलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद कट पे क्लिक करेंगे तो जो भी चीज़ आपकी सिलेक्ट होगी वो कट हो जाएगी। आप इसे कट कर सकते हैं, जैसा कि यहाँ पे इन्होंने दिखाया है। सबसे ऊपर आप देखें, ये इन्होंने स्माइली का वन फोर्थ पोर्शन जो सिलेक्ट किया था और सिलेक्ट करने के बाद कट कर दिया, तो ये यहाँ से कट हो जाएगा। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक है saving the drawing. Saving the drawing क्या होता है कि हमने अपनी जो ग्रुप फोटो थी उसको क्रॉप भी कर लिया और ग्रुप फोटो को क्रॉप करने के बाद उसमें से हमने कॉपी पेस्ट करके अपनी three four same duplicate pictures बना के एक अच्छा सा कोलाज भी बना लिया। अब हम क्या करेंगे, इस कोलाज को सेव करेंगे। तो सेव करना भी बहुत आसान है। क्या करना है, सेव बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सेव बटन पे क्लिक करते हैं, आपके पास इस तरह से डायलॉग बॉक्स आ जाएगा, जैसे राइट हैंड साइड में बीच में दिखाया गया है। इस डायलॉग बॉक्स पे आपने फाइल का नेम लिखना है। आपसे पूछेगा कि फाइल नेम क्या आप देना चाहते हैं, तो फाइल का नेम आप मेंशन करें और उसके बाद सेव पर क्लिक कर दें। जैसे ही आप सेव पर क्लिक करते हैं, आपकी वो फाइल सेव हो जाएगी। जैसा कि यहाँ पे नीचे दिखाया है, ये एक प्रॉपर स्माइली इन्होंने सेव किया है और आप कुछ भी बना करके अपनी फाइल को सेव कर सकते हैं। और जो भी फाइल आप सेव करते हैं उसे नेक्स्ट टाइम ओपन कैसे करना है वो हम यहाँ पे देखेंगे अब कि how to open an old drawing. अगर आप पहले सेव की हुई किसी भी ड्राइंग को ओपन करना चाहते हैं, सबसे पहले पेंट को ओपन करें, उसके बाद फाइल मेन्यू में जाकर ओपन ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ओपन ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपसे फाइल का नेम पूछेगा। फाइल का नेम फिल करके आपने ओपन पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप ओपन पे क्लिक करेंगे आपकी सेम फाइल ओपन हो जाएगी। और अभी हमने अभी तक क्या किया, हमने एक ग्रुप फोटो में से अपनी फ़ोटो को क्रॉप किया, उसकी कॉपी पेस्ट करके थ्री फोर डुप्लीकेट बनाए और उसको कलरफुल करके कोलाज बना दिया, सेव कर दिया। अब अगर हम चाहते हैं कि ये जो हमने कोलाज बनाया है पिक्चर्स का, ये बहुत अट्रैक्टिव है और हम इसे कंप्यूटर की डेस्कटॉप स्क्रीन पर लगाना चाहते हैं कि जब हमारा कंप्यूटर ऑन हो तो हमारी यही ब्यूटीफुल पिक्चर शो हो, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, हम setting a drawing as desktop background, कि अपनी किसी भी ड्राइंग को, किसी भी ड्राइंग को जो आपने पेंट में बनाई है उसे डेस्कटॉप बैकग्राउंड पे आप सेट कर सकते हैं। करना कैसे है वो हम देखते हैं। तो सबसे पहले आपने पेंट ओपन करना है और पेंट में अपनी फाइल को ओपन कर लेना है, जो सी फाइल आपको चाहिए है, ठीक है। और उसके बाद आप इस तरह से भी कर सकते हैं जैसा यहाँ पे बता रहे हैं पिक्चर के अंदर कि आपने पेंट, हाँ पेंट में मैंने बताया अभी आपको कि सबसे पहले आपने क्या करना है, पेंट को ओपन करना है, अपनी फाइल को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपने सबसे ऊपर ये जो बटन दिया होता है टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे बटन है, इस बटन पे आपने क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके पास एक ऑप्शन मिलेगा इसमें सेट एज डेस्कटॉप बैकग्राउंड, जैसा कि यहाँ पिक्चर में भी दिखाया गया है। तो आप अपनी बुक में भी रीड कर सकते हैं इसको, बुक सामने रख करके पढ़ेंगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा।
तो आपने क्या करना है, पेंट ओपन करने के बाद फाइल मेन्यू में जाके set as desktop background button पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके पास तीन ऑप्शन आएंगे, फिल, टाइल और सेंटर। तो जिस तरीके से ये अलग-अलग वे है डेस्कटॉप बैकग्राउंड लगाने के, तो इनमें से जिस तरीके से आप लगाना चाहते हैं, देखो लास्ट में सेंटर दिया है, सेंटर में एक फ़ोटो आएगी छोटी सी, टाइल में बहुत सारी फ़ोटोस आ जाएंगी छोटी-छोटी, और फिल में पूरी फुल स्क्रीन पे बड़ी एक पिक्चर आएगी। तो मैं आपको एडवाइस करता हूं कि आप जब सेट एस डेस्कटॉप बैकग्राउंड का ऑप्शन यूज़ करें तो यहाँ से आपने फिल को सिलेक्ट करना है, और जैसे ही आप फिल को सिलेक्ट करेंगे और आपकी सेम पिक्चर जो आपने बनाई है पेंट के अंदर वो आपकी डेस्कटॉप बैकग्राउंड पर सेव हो जाएगी। तो ये था हमारा आज का टॉपिक जिसमें हमने काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग सीखा, और अब आपने इसकी प्रैक्टिस करके देखनी है अगर आपके पास कंप्यूटर है घर पे, और उसके बाद आपने इस चैप्टर की एक्सरसाइज करनी है। तो एक्सरसाइज आपने जो करनी है पेज नंबर 56 पे दी है, यहाँ पर जो स्क्रीन पे शो हो रहे हैं आपने फिलअप्स करने हैं, ट्रू फॉल्स करने हैं, और उसके बाद पेज नंबर 57 पर मैच इट गिवन है, मैच इट भी आपने करने हैं, और शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन भी आपने करने हैं। इनकी आंसर की आपको वीडियो के साथ नीचे भेज दी जाएगी, आपके व्हाट्सएप ग्रुप में आंसर की आपको मिलेगी, वहां से आपने इस चैप्टर की एक्सरसाइज को सॉल्व कर लेना है। उसके बाद आपने जो भी आपकी कोई क्वेरी है तो आप comment बॉक्स में comment करके पूछ सकते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल पर comment करके आपको कुछ भी पूछना है, कोई भी क्वेश्चन है वो आप पूछ सकते हैं। और आप व्हाट्सएप पर भी अपना क्वेश्चन सेंड कर सकते हैं। जो व्हाट्सएप नंबर आपके पास है, इस नंबर पर जो भी आपका क्वेश्चन हो, जो क्वेरी हो, कुछ आपको नहीं समझ आ रहा तो आप क्वेश्चन टाइप करके सेंड कर दे, एज सुन एज उसका रिप्लाई कर दिया जाएगा। Thank you, God bless you, have a nice day.